की worksheet नंबर 25 आज हम डिस्कस करेंगे। Look at the following pictures carefully and read out the words given against them. आपको कुछ पिक्चर्स दे रखी हैं और उसके सामने कुछ वर्ड्स दे रखे हैं। हैप्पी, ग्लैड। हैप्पी मतलब खुश होता है और ग्लैड का मतलब भी खुश होता है। इस पिक्चर में जो बच्चे बना रखे हैं वो बहुत ज़्यादा हैप्पी नजर आ रहे हैं। सेकंड पिक्चर में जो गर्ल है वो बहुत ज़्यादा डरी हुई नजर आ रही है, तो वर्ड्स है फियर एंड स्केयर। फियर और स्केयर दोनों डरने को दर्शाते हैं। उसके बाद थर्ड में पिक्चर में एक बॉय बना रखा है जो कि मोटा है, इसके लिए दो वर्ड्स दे रखे हैं फैट एंड ओबीज। दोनों मोटे को रिप्रेजेंट करने के लिए वर्ड्स होते हैं फैट एंड ओबीज। फैट और ओबीज दोनों का मतलब मोटा होता है। फिर ये बॉय बहुत ज़्यादा ग्लूमी सैड नजर आ रहा है, तो उदास के लिए दो वर्ड हैं सैड एंड ग्लूमी। इस तरह से आपको फोर पेयर ऑफ वर्ड्स हो गए यहाँ पे, happy, glad, fear, scare, fat, obese और सैड, ग्लूमी, जिनके जो वर्ड्स हैं जिनके मीनिंग क्या है सेम है। अब आपको जो सेकंड एक्टिविटी दे रखी है उसमें आपको कुछ वर्ड्स के सेट दे रखे हैं और आपको बोल रहा है पिक आउट द टू। इसमें से आपको फोर वर्ड्स दे रखे हैं, one two three four. इन फोर वर्ड्स में से आपको दो वर्ड्स पिक आउट करने हैं, छांटने हैं, which have same, जिनका सेम या ऑलमोस्ट सेम मीनिंग हो, या बिल्कुल सेम हो या थोड़ा मिलता जुलता उनका मीनिंग हो। तो पहला वर्ड है एंग्री। एंग्री का अब हम सब वर्ड्स के पहले मीनिंग जान जानेंगे। फर्स्ट इज एंग्री मीन्स नाराज, डिलाइट मतलब खुश होना, किसी चीज़ को, किसी चीज़ को देखकर हैप्पी होना। फिर होता है स्मूथ, मतलब बहुत ही जो स्मूथली जो ईजिली काम हो रहा है या बहुत ही मुलायम जो सरफेस होती है उसको हम स्मूथ बोलते हैं। और जॉय मतलब भी खुश होना। तो कौन से टू वर्ड्स हैं जो आपको सेम मीनिंग के या ऑलमोस्ट सेम मीनिंग के लग रहे हैं, वो है डिलाइट एंड जॉय। फिर हम आते हैं बी वाले पर। ब्रेव मतलब बहादुर, क्लेवर मतलब चालाक, बोल्ड मतलब भी जो किसी काम करने को डरता नहीं है, जो बहादुर होता है, और डल मतलब होता है बिल्कुल नीरस। तो इन जो इन जो फोर वर्ड्स हैं इनमें से आपको कौन से टू वर्ड्स हैं जो बिल्कुल सेम मीनिंग वाले लग रहे हैं, वो है हमारा ब्रेव और बोल्ड। उसके बाद हम सी पार्ट पर आते हैं। रिफ्यूज़ का मतलब होता है मना कर देना, एक्सेप्ट का मतलब होता है स्वीकार कर लेना, डील करना, किसी काम में डील करना, समझते हैं ना आप, डील करते हैं किसी काम को हम। उसके बाद है डिनाई करना, डिनाई का मतलब होता है मना कर देना। तो इन फोर वर्ड्स में से जो आपको फोर वर्ड्स दे रखे हैं इसमें से हमें रिफ्यूज़ करना और डिनाई करना ये सेम मीनिंग वाले लग रहे हैं। फिर डी है हॉप। हॉप होता है उछलना, फुदकना, जैसे एक मेंढक चलता है, हॉप करता है। टग का मतलब होता है, टग का मतलब ये होता है कि दो, एक जैसे टग ऑफ वॉर गेम होता है जिसमें एक रस्सी को दो लोग दोनों तरफ से खींचते हैं। और पुल का मतलब भी खींचना होता है, नैप का मतलब होता है सोना, थोड़ी सी शॉर्ट स्लीप लेना, उसे बोलते हैं नैप। तो इन फोर वर्ड्स में से हमें जो कौन सा वर्ड है जो सेम लग रहे हैं वो है tug and pull. So delight, joy, brave, bold, refuse, deny, tug और पुल, ये हमारे क्या हो गए सेम मीनिंग वाले जो वर्ड्स हो गए। और इन वर्ड्स को हम क्या बोलते हैं, इन्हें हम सिनोनिम बोलते हैं। सिनोनिम क्या होता है, a word और phrase that mean exactly और नियरली द सेम. वो शब्द या वो शब्दों का समूह, phrase means group of words, जिसका एग्जैक्टली सेम मीनिंग होता है या नियरली द सेम मीनिंग या मिलता जुलता जिसका अर्थ होता है, उस वर्ड और फ्रेज को हम क्या बोलते हैं? सिनोनिम। आपको ये वर्ड अच्छे से ध्यान रखना है, सिनोनिम। इससे पहले हम उल्टे अर्थ वाले शब्द पढ़ चुके हैं, अपोजिट, उसको हम एंटोनिम बोलते थे, सेम वालों को हम सिनोनिम बोलेंगे। और आपको एक नोट दे रखा है, a word can have more than one synonym. एक वर्ड के एक से भी ज़्यादा सिनोनिम हो सकते हैं, यानी कि उसका एक ही सिनोनिम होगा, उसके ज़्यादा सिनोनिम भी हो सकते हैं। Here is a list of some more synonym. आपको कुछ और सिनोनिम की लिस्ट दे रखी है। गुड, वेल, गुड भी अच्छा, वेल भी अच्छा। कलेक्ट मीन्स गैदर करना और गैदर, कलेक्ट मीन्स इकट्ठा करना और गैदर मीन्स भी इकट्ठा करना। फास्ट मीन्स जल्दी, क्विक मीन्स भी जल्दी। एंजॉयमेंट मीन्स भी आनंद, एंजॉय करना, और फन का मतलब भी होता है खुश होना, मज़ा लेना। एंगर मतलब होता है नाराज़गी, गुस्सा। और wrath, W R A T H, wrath, wrath में डब्ल्यू साइलेंट होता है, इसका मतलब भी नाराज़गी दिखाना, गुस्से में रहना, क्रोध में रहना। उसके बाद है क्लोज मीन्स बंद और शट मीन्स भी बंद। तो ये सारे जो पेयर थे ये क्या कहलाते हैं? सिनोनिम्स। अब आपको जो नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है सी पार्ट, इसमें बोल रखा है choose the synonym of the underline words in the given sentences. आपको क्या करना है, इन वर्ड्स के सिनोनिम आपको चूज करने हैं। Alka is an intelligent girl, Alka एक इंटेलिजेंट लड़की है। तो इंटेलिजेंट का सिनोनिम, उसका जो सेम या नियरली सेम वर्ड कौन सा होगा? ब्रिलियंट आप जानते हैं, बहुत इंटेलिजेंट बच्चों को हम ब्रिलियंट स्टूडेंट बोलते हैं, ब्रेव बहादुर को बोलते हैं, रिच अमीर को बोलते हैं, फेमस जो बहुत प्रसिद्ध होता है। तो कौन सा वर्ड आपको इंटेलिजेंट का सिनोनिम लग रहा है? So the the synonym of intelligent is brilliant. उसके बाद हम सेकंड पार्ट पर आते हैं। My mother gave me a beautiful dress, मेरी मदर ने मुझे एक बहुत सुंदर क्या दी है, ड्रेस दी है। तो ब्यूटीफुल को अंडरलाइन कर रखा है, ब्यूटीफुल मतलब सुंदर। तो ब्यूटीफुल का सेम वर्ड अगली मतलब होता है बदसूरत, ब्राइट मतलब बहुत ज़्यादा जो चमकीला हो वो भी सुंदर ही होता है, डल का मतलब होता है जिसका जो कलर है बहुत ज़्यादा लाइट है, जब बहुत ज़्यादा नीरस है देखने में वो अच्छा नहीं है, और प्रिटी का मतलब भी सुंदर होता सुंदर होता है जो देखने में अच्छा होता है। तो इन फोर वर्ड्स में से ब्यूटीफुल का सिनोनिम क्या होगा? The synonym of beautiful is pretty. उसके बाद हम सी पर आते हैं। हेमा पेरेंट्स आर रिच, जो हेमा के पेरेंट्स है वो रिच है, रिच मीन्स अमीर, और पॉपुलर का मतलब होता है मशहूर, प्रसिद्ध, वेल्दी का मतलब होता है अमीर, धनवान, नाइस मीन्स अच्छा, पुअर मीन्स गरीब। सो रिच का सिनोनिम क्या होगा? The synonym of rich is wealthy. I will finish my assignment tomorrow, मैं अपना असाइनमेंट कल खत्म कर दूंगा। फिनिश मतलब होता है किसी चीज़ को पूरा कर देना, किसी चीज़ को कंप्लीट कर देना। सो, इसमें कंप्लीट मीन्स पूरा करना, स्टॉप मीन्स रोक देना, फॉलो मीन्स किसी चीज़ को फॉलो करना, उसको उसका पीछा करना या उसके उसके जैसा काम करना, और परफॉर्म करना मीन्स परफॉर्मेंस देना, कुछ कर कर दिखाना। तो यहाँ पर फिनिश का सिनोनिम क्या होगा? फिनिश का सिनोनिम होगा कंप्लीट करना। सो, आपके जो फोर जो हम आपको सेंटेंसेस दे रखे थे उसमें जो अंडरलाइन वर्ड्स थे उनके सिनोनिम्स हमने यहाँ पर ढूंढ लिए। अब हम डी वाले पार्ट पर आते हैं। डी पार्ट में हमें क्या बोल रखा है? Fill in the blanks with the appropriate letter to form synonym of the given word.
आपको कुछ वर्ड्स दे रखे हैं और उसके सिनोनिम्स दे रखे हैं, लेकिन उसमें एक वर्ड उन्होंने, एक लेटर उन्होंने मिस कर दिया है। आपको वो लेटर भरकर उस वर्ड को कंप्लीट करना है। सबसे पहला है बिग। बिग का मतलब होता है बड़ा, तो बिग का सिनोनिम ये दे रखा है ह्यूज, तो स्पेलिंग होंगे एच यू जी ई। तो यहाँ पे क्या कौन सा लेटर आप भर देंगे बीच में, यू भर देंगे। फिर सेकंड है वैकेंट। वैकेंट का मतलब होता है खाली, तो उसका सिनोनिम होता है एम्प्टी, तो E M P T Y. यहाँ पे आप कौन सा लेटर भर देंगे, यहाँ पे आप टी भर देंगे। थर्ड है हमारा इल। इल का मतलब होता है बीमार, तो इसमें इसका सिनोनिम है sick, S I C K sick, तो इसमें आप कौन सा लेटर भर देंगे, एस भर देंगे। फिर हमारा फोर्थ है क्विक। क्विक का मीनिंग है रैपिड, तो क्विक के लिए जो सिनोनिम है रैपिड, उसके स्पेलिंग होते हैं R A P I D, तो यहाँ पे आप कौन सा लेटर भर देंगे, आई भर देंगे। उसके बाद हमारा फोर्थ नेक्स्ट है फूल। फूल का मतलब होता है बेवकूफ़, तो उसके लिए सिनोनिम है idiot, I D I O T idiot. तो यहाँ पे आप कौन सा लेटर भर देंगे, यहाँ पर आप डी भर देंगे, इडियट। उसके बाद नेक्स्ट है क्लीन। क्लीन का मतलब होता है साफ, उसके लिए सिनोनिम है tidy, T I D Y tidy. तो यहाँ पे कौन सा लेटर मिसिंग है, आई है। तो इस तरह से आप जो मिसिंग लेटर्स हैं, जो मिसिंग लेटर हैं उन्हें भरकर जो आपके जो ये वर्कशीट का क्वेश्चन नंबर डी है इसे आप क्या कर देंगे, कंप्लीट कर देंगे। और इस तरह सिनोनिम पर बेस्ड आपकी जो ये वर्कशीट है ये कंप्लीट हो गई। आई होप आपको सिनोनिम वर्ड का मीनिंग भी पता लग गया होगा और आपने बहुत सारे वर्ड्स के सिनोनिम भी सीख लिए होंगे।